नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Desh Deshantar में। मैं हूं Kavindra Sachan. SAMJHAUTA EXPRESS बम धमाके मामले में असीमानंद और तीन अन्य आरोपियों को बरी करने वाली विशेष अदालत ने कहा है कि विश्वसनीय और स्वीकार साक्ष्य के अभाव की वजह से इस मामले में किसी गुनहगार को सजा नहीं मिल पाई। एनआईए अदालत के न्यायाधीश जगदीप सिंह ने अपने फैसले में कहा कि विश्वसनीय और स्वीकार साक्ष्यों के अभाव की वजह से किसी को भी गुनहगार नहीं ठहराया जा सकता। अभियोजन के साक्ष्यों में निरंतरता का अभाव था और आतंकवाद का मामला अनसुलझा रह गया। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली SAMJHAUTA EXPRESS में 18 फरवरी 2007 को धमाकों में अड़सठ लोगों की मौत हो गई थी। और समझेंगे कि असल में इस फैसले के मायने क्या हैं और उस वक्त की घटना के बाद जब जांच शुरू हुई तो हिंदू आतंकवाद को लेकर जो सवाल खड़े किए गए वो कहाँ गए और जांच में ऐसा क्या हुआ कि जिसके चलते अदालत को ये कहना पड़ा कि साक्ष्यों के अभाव में इस पूरे मामले में गुनहगार को गुनहगारों को सजा नहीं दी जा सकती है। हमारे साथ खास मेहमान स्टूडियो में है J Sai Deepak हैं, Advocate हैं, Supreme Court में आपका स्वागत है। Prof. Rajvir Sharma हैं, Political Analyst हैं, आपका भी स्वागत है। और Navneet Wasan साहब, Former DG NIA, आपका भी स्वागत है। शुरुआत में करूंगा राजवीर जी आपसे, जब ये पूरा मामला सामने आया उसके बाद काफ़ी ज़्यादा सुर्खियां बनी, पॉलिटिकल तौर पर एक दूसरे पर आरोप लगे और अब 20 तारीख को जब कोर्ट ने फैसला दिया और आज जब डिटेल कॉपी सामने आई है, कैसे इसे देखते हैं और उस वक्त क्या ये कहा जाए कि जो एक फैसले को लेकर जज ने कहा है कि संदेह और साक्ष्य दोनों के बीच में एक दूरी होती है, लेकिन संदेह के आधार पर सब कुछ सवाल खड़े किए गए, आरोप लगा दिया गया, लेकिन वो निराधार।
देखिए, ये केवल SAMJHAUTA EXPRESS का ही निर्णय नहीं है। 2004 और 2008 के बीच में बहुत सारे केसेस इस नाम पर बनाए गए कि ये सैफरन टेरर है या हिंदू टेरर है। बहुत सारे ऐसे कांग्रेस के नेता भी थे जिन्होंने ये कहा कि हिंदू आतंकवाद इस समय जोरों पर है। मैं अगर आप इजाज़त दें तो नाम भी ले सकता हूं जिन्होंने इसमें कहा कि हिंदू टेरर हिंदुस्तान में काम कर रहा है। उसमें दिग्विजय सिंह थे, पी चिदम्बरम थे, उसमें शिंदे थे, उसमें 2009 में इवन राहुल गांधी जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के एक लंच में एम्बेसडर्स के साथ मिले, तो ये भी विकीलीक्स में पब्लिश हुआ कि उन्होंने यूएस एम्बेसडर्स एम्बेसडर से ये कहा कि RSS is more dangerous than Taliban और LET. तो एक तो ये उसका एक अलग पहलू है, लेकिन अगर आप देखें तो मुझे ये लगता है कि ये जो केसेस थे इसमें वास्तव में कहीं ना कहीं चूक हुई इस आधार पर कि शायद जल्दबाजी में ये CASE बनाए गए और उसकी सिर्फ ये है कि चालान जल्दी से हो और चार्जशीट जल्दी से बने, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन और साक्ष्य जो हैं, केवल आपने सही कहा कि संदेह, कोर्ट ने भी सही कहा कि संदेह और साक्ष्य दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है। जब तक आपके पास पूरे साक्ष्य नहीं हैं तब तक ये किसी को कहना कि ये दोषी है, ये हो नहीं सकता। और एक सौ, डेढ़ सौ पेजों से लगभग ज़्यादा का JUDGEMENT उन्होंने लिखा है। इसमें बड़ा स्पष्ट तरीके से, बल्कि उन्होंने अपना एक निराशा भी जाहिर की है, और निराशा इसलिए कि जो असली दोषी थे वो शायद बच गए और उनको दंड नहीं मिल सका।
साईं दीपक, जिस तरीके से पूरा CASE था, हाई प्रोफाइल CASE, सबकी निगाहें थी, एनआईए की जांच कर रही थी, ऐसा हमें उम्मीद थी, एक आम जनता को उम्मीद थी कि सच इसमें सामने आएगा, लेकिन जब कोर्ट का आज का फैसला है, जो डिटेल कॉपी आई उसको पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि फिर जिन संस्थाओं पर या जिन एजेंसियों के सहारे हम सच को सामने लाने की उम्मीद रखते हैं वो बेमानी हो जाती है।
देखिए, जब एनआईए बनाया गया था तो सोच उसके पीछे ये था कि एक सेंट्रलाइज्ड नेशनल एजेंसी होगी जो टेरर इश्यूज़ को और थोड़ा गंभीरता से देखेगी और इसको प्रोसिक्यूट करेगी एक फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में, इसीलिए स्पेशल एनआईए कोर्ट्स भी बनाए गए थे। <coughs> इन मामलों में ये समझना ज़रूरी होता है कि कानून अपनी जगह है, लेकिन जिस तरह कानून का उपयोग किया जाता है या दुरुपयोग किया जाता है और लोगों की मंशा क्या होती है उसके उपयोग के पीछे, यही सब कुछ होता है 99% ऑफ द केसेस में। मेरे हिसाब से सबसे बड़ा इसमें फॉल आउट ये है कि जो निर्दोष हैं वो इतने साल जेल में थे और जो दोषी हैं हमें उनका कोई पता नहीं है। मैं इसको पॉलिटिक्स के नज़रिए से देखना नहीं चाहता क्योंकि पॉलिटिक्स तो रोज़ होता ही रहता है, लेकिन इशू ये है कि आंतरिक सिक्योरिटी को हमने किस हद तक दाव पे लगा दिया है पॉलिटिक्स के एनुअल्स पे, उसके ऑल्टर पे, उसकी वेदी पे हमने कितना चढ़ा दिया है नेशनल सिक्योरिटी को, ये सवाल बहुत बड़ा खड़ा हो जाता है। एंड uh, इसका मतलब ये है दैट जुडिशल रिफॉर्म्स हो या फिर लीगल रिफॉर्म्स हो या पुलिस रिफॉर्म्स हो, जब तक ये सारी चीज़ें इंडिपेंडेंट नहीं होती हैं पॉलिटिक्स से तब तक ये चलता रहेगा। As a consequence of which ये जितने भी प्रोसेस होते हैं ये पूरी तरह से कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं। तो मेरा प्रॉब्लम ये है इन मैटर्स में कि हमारा एक स्टेटमेंट होता है जब भी कोई और बॉम्ब ब्लास्ट होता है और किसी और रीज़न की वजह से होता है कि टेरर का मजहब से कोई लेना देना नहीं होता है, ये स्टेटमेंट तो सबके मुंह पे जल्दी आ ही जाता है। लेकिन समझौता का केस हो या मालेगांव ब्लास्ट का केस हो, सबसे पहला ये कॉइन हुआ था कि नहीं उसका धर्म से कुछ लेना देना है। तो ये मेरे हिसाब से ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। अगर आपका मानना है कि टेरर का कोई रिलीजन नहीं होता है, उसका कोई धर्म नहीं होता या कोई मज़हब नहीं होता है, तो इस पक्ष को या फिर इस पोजीशन को आपको कंसिस्टेंटली हर केस में अपनाना चाहिए। लेकिन आपका ये मानना है कि यहाँ पे धर्म का कुछ हो सकता है, तो then your position should also be the same with respect to other cases. Problem ये है कि ये सोसाइटी में दरार पड़ जाते हैं ऐसे स्टेटमेंट्स की वजह से, एंड ऑलरेडी काफ़ी दरार है, आप उनको और भी बड़ा कर रहे हैं। I think इसके वजह से the general confidence of the public legal system पे, क्रिमिनल जस्टिस डिस्पेंसेशन सिस्टम पे थोड़ा कम ही हो जाता है। और कोई भी JUDGEMENT आता हो, इन पे तो ये ठप्पा लग ही गया जो इतने दिन जेल के अंदर थे, तो उसकी तो कोई भरपाई नहीं हो सकती है, कोई कॉम्पनसेशन उसके लिए नहीं हो सकता है।
बिल्कुल।
तो आप किसको इसके लिए जिम्मेदार ठहराएंगे? पॉलिटिक्स लोग, पॉलिटिशियंस खेलते रहेंगे, लेकिन जो लोग अंदर थे और जिनके बारे में इतना कुछ लिखा गया, इतना कुछ कहा गया, उनका क्या होगा? So I don't, I am not sure.
Navneet Wasan साहब है। नवनीत साहब, एनआईए जैसी संस्था जब जांच कर रही हो और उसके बाद अगर हम कोर्ट के फैसले को पढ़ें, जो दर्द जज जाहिर कर रहे हैं, जिस तरीके से केस में साक्ष्यों को रखा गया, संदेह की बजाय संदेह को प्राथमिकता दी गई, साक्ष्य कहीं नहीं लाए गए, बहुत सारे लैप्सेस का जिक्र किया है अगर इस फैसले को पढ़ें, कैसे इस पूरे केस को हम देखें और जब इस केस को देखते हैं, जैसे कि दीपक ने कहा कि एक आम पब्लिक, उसका तो फिर भरोसा उठता है कि किस तरीके से सिस्टम काम कर रहा है और पॉलिटिक्स किस तरीके से एक बड़े इंसिडेंट को, एक पूरी घटना को एक रंग देने की कोशिश करती है।
देखिए, मैं इसको राजनीति के दृष्टि से, दृष्टिकोण से नहीं देखूंगा। आ, ये समझौता ब्लास्ट का केस या दूसरे केस जो उस समय में हुए थे, आपने देखा कि ज़्यादातर केसेस एक्विटल हो चु, हो चुके हैं और अनफॉर्चुनेटली I think इसका दोष जो है वो ऑफिसर्स के ऊपर जाता है जिन्होंने ये केसेस इन्वेस्टिगेट किए थे। ये ऑफिसर्स की जिम्मेवारी है कि जो साक्ष्य है उसको कानून के हिसाब से इकट्ठा किया जाए और उसको अदालत में पेश किया जाए। अगर साक्ष्य नहीं है तो किसी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को उस केस को चार्जशीट नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर कोई केस आप चार्जशीट करते हो बाद में इस तरह की JUDGEMENT आती है तो इससे, जैसा को पैनलिस्ट ने भी कहा और आपने भी कहा कि जांच एजेंसियों की साख पे बहुत बड़ा सवालिया निशान लग जाता है, जो देश के लिए ठीक नहीं है। लेकिन यहाँ मैं एक बात और कहना चाहूँगा, You know ये सब केसेस जितने भी थे, ये तीन तीन एजेंसियों ने इन्वेस्टिगेट किए। पहले स्टेट पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया, पहले आपको जानकारी होगी कि ये केस HARYANA पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया, उसके बाद ये सीबीआई में गया और उसके बाद ये एनआईए को सौंपा गया।
हम्म।
जब ये केस एनआईए को सौंपा गया तब तक बहुत समय गुजर चुका था और समय गुजरने के कारण से किसी भी एजेंसी को साक्ष्य इकट्ठे करने में काफ़ी दिक्कतें आएंगी। नेचुरली वो समय चला गया, वो आपने शुरू में जो साक्ष्य इकट्ठा नहीं किया वो आप उस समय तीन साल के बाद, चार साल के बाद इकट्ठा नहीं कर सकते। तो एनआईए के पास एक बहुत बड़ा चैलेंज था इस केस को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। फिर भी जैसा कि Supreme Court ने भी एक केस में कहा है कि जब केसेस कोई एक्विटल होते हैं तो ये ज़रूरी है कि उसके बाद ये जांच की जाए कि उसकी जिम्मेवारी किसके सिर पे है, वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के सिर पे है या प्रोसिक्यूशन करने वाली प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर के ऊपर है, ताकि उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। जब तक अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम एस्टेब्लिश नहीं होगा, इस तरह की घटनाएं, इस तरह के इक्विटल होते रहेंगे। इन केसेस में नहीं, बहुत सारे और केसेस में भी। ये तो आ, संगीन केस हैं, टेररिज्म के केस हैं, तो हमारा ध्यान इनकी तरफ जाता है, लेकिन बहुत सारे और केस हैं जिस जिन जिनमें इस तरह का एक्विटल होता है जिनके प्रति हमारा ध्यान नहीं जाता है। तो ये सिस्टम को सुधारने की ज़रूरत है, ऑफिसर्स को अकाउंटेबल होल्ड करना चाहिए और इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के जो आला अधिकारी हैं उनकी जिम्मेवारी है कि वो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को आ, इस तरह से चलाएं कि राजनीति तो देखिए, राजनीति का तो काम है वो किसी न किसी तरह से अपना पक्ष को उजागर करना चाहेंगे, पर ऑफिसर्स को, they are not political animals, they are government servants, public servant, उनको अपना काम कानून के हिसाब से करना चाहिए।
लेकिन राजवीर जी, सवाल तो फिर यही खड़ा होगा और होना भी चाहिए कि क्या फिर हमारी एजेंसियां, कोई भी चाहे लोकल पर हो, स्टेट लेवल पर हो या फिर एनआईए जैसी संस्था, क्या सरकारों के दबाव में काम कर रही थी, काम करती हैं? उनकी निष्पक्षता पर तो फिर सीधे सीधे सवाल खड़े होते हैं।
नहीं, बिल्कुल। अभी जैसे साईं दीपक जी भी कह रहे थे और अभी जो डीआईजी भी कह रहे थे, मुझे लगता है कि इसमें बहुत कुछ करने की आवश्यकता है। एजेंसीज़ दबाव में काम करती हैं, या ये तो बात लगभग कोर्ट ने भी इसको इनडायरेक्टली कहा ही है, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो एनआईए हो। और मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि जब तक जो ऑफिसर्स इन्वेस्टिगेट करते हैं या जो प्रोसिक्यूशन आर्ग्यू करते हैं केस को, या जो इन्वेस्टिगेशन और टीम्स होती हैं, जब तक उन ऑफिसर्स की अकाउंटेबिलिटी भी साथ में तय नहीं होगी, क्योंकि उन्होंने सही कहा साईं दीपक जी ने कि जो लोग इतने दिन जेल में रहे उसका कंपेंसेशन कौन करेगा, या जिनके नाम पर एक तरीके का टैग लग गया कि ये TERRORIST थे, वो भले ही आज छुट गए, उसकी उस अपमान का कंपेंसेशन कहाँ से होगा? उनकी इमेज का कंपेंसेशन कहाँ से होगा? या आपने एक पूरी कम्युनिटी को जो बदनाम कर दिया उसका कंपेंसेशन कहाँ से होगा? एक केवल एक आदमी का नहीं, आपने तो भगवा टेरर कर दिया, आपने तो हिंदू टेरर कर दिया। जब आपने रिलीजन को ही पूरे को जोड़ दिया टेरर के साथ, उसका कंपेंसेशन कहाँ से होगा? और मुझे लगता है कि एक बात यद्यपि सुनने में हमको बहुत अच्छी लगती है कि ये जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं, इनको हमने क्या सीबीआई ऑटोनॉमस बॉडी नहीं है? Technically, legally, CBI is an autonomous body. Mm. It, it functions without the interference of the government. Similarly, NIA was conceived as an agency which will investigate the cases independently without any interference. The question is whether these, um, these institutions, uh, even if we say they should be independent, but those who are independent, are they working really independently? Mm. That's a big question. And if they don't uh, function independently, what action should be taken against them who are, you know, uh, submitting themselves to pressures or interferences? So until unless we have the uh, officers of integrity uh, uh, inducted into these autonomous agencies, uh, honesty into these uh, autonomous agencies, I don't think there is uh, going to be much an outcome which is required very much. And in the present times, you know, what is required is that there the court in fact uh, must take the case again and should try to see as to where and who failed and why. Mm. And the uh, political interference also must be investigated as to who interfered, if at all there was inter interference by politics and politicians. Politicians also should not be spared. If they are spared by the judiciary, I think this kind of interference will go on.
Deepak, इसका रेमेडी क्या है? क्योंकि जिस तरह जब तीन पक्ष में कहूँ, जिन लोगों की मौत हुई उन्हें इंसाफ कैसे मिलेगा? दूसरा, जो फ्रेम किया गया, इमेज डेंट की गई किसी धर्म की, किसी एक समुदाय की, कि कुछ खास लोगों की, और वो जो कि जेल में रहे, जिन्हें निर्दोष कोर्ट ने कहा, फिर जिम्मेदार है कौन?
जी।
और कैसे एनआईए जैसी संस्था अगर CASE को लेने के बाद उस मुकाम तक नहीं पहुंचा पाती, तो फिर इस सिस्टम को क्या हम ये कहा जाए कि पूरी तरीके से पॉलिटिकल डिपेंडेंसी है, अंडर प्रेशर है?
देखिए, जब भी ऐसे मामले आते हैं तो लोगों को लगता है कि इसका जो सॉल्यूशन होता है वो कानून में होता है। कानून तो बन चुका है और ये लेके बनाया जाता है कानून कि इसका पालन होगा और हर इंडिपेंडेंट सॉरी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो है वो इंडिपेंडेंट होगी, स्वतंत्र होगी अपने काम को ठीक तरह से करने के लिए। लेकिन अगर वो होता नहीं है तो आप हर चीज़ पे कानून को कैसे लागू करेंगे? पहले करप्शन केसेस पोलिटिसाइज हुए, उसके बाद रेप केसेस पोलिटाइज पोलिटिसाइज हो गए, अब नेशनल सिक्योरिटी के केसेस और टेरर के केसेस भी पोलिटिसाइज हो चुके हैं। तो बचे, मतलब मेरे हिसाब से पब्लिक सिक्योरिटी और पब्लिक कॉन्फिडेंस के लिए बचा क्या? वो किस चीज़ पे भरोसा करें अभी?
मुझे लगता है कि वक्त आ चुका है कि ऐसे मामलों में टिप्पणी अगर कोई देता है और वो भी बिना सोचे समझे देता है और किसी पॉलिटिकल रीज़न की वजह से देता है तो उस पर रोक लगना चाहिए। देखिए, सेबी सहारा के CASE में आ, Supreme Court ने मीडिया के रिपोर्टाज के ऊपर थोड़े गाइडलाइंस लगाए थे कि ऐसे मामलों पे आप कैसे रिपोर्ट करेंगे, वरना उस पर कंटेम्प्ट एक्शन इनिशिएट हो सकता था। तो जैसे मीडिया ट्रायल्स पे पाबंदी होनी चाहिए, उसी तरह पॉलिटिकल ट्रायल्स पे भी पाबंदी होनी चाहिए कि CASE को अपने रफ्तार से और अपनी स्वतंत्रता से चलाया जाना चाहिए ताकि कोई अफेक्ट ना हो। अगर वो सच में दोषी हैं तो सबूत और साक्ष्य अपने आप उसका काम करेंगे, और अगर वो नहीं है then they should be allowed to get out of the place. Problem ये है कि उनको प्रोसिक्यूट किया जाता है किसी और सरकार के तहत और वो बाहर आते हैं किसी और सरकार के तहत, इसमें उनका कोई दोष नहीं होता है, लेकिन जब वो बाहर आते हैं उन पर यह ठप्पा लग जाता है कि इस सरकार की वजह से ये बाहर आ गया, और जो निर्दोष हैं उनको फिर भी उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलता है क्योंकि उन पर ऑलरेडी एक ब्रांड लग चुका है और ये जिंदगी भर नहीं जाएगा,
और एक, एक बड़ा हिस्सा जीवन का उन्होंने जेल में गुजार दिया।
जेल में गुजार दिया है। मेरे हिसाब से अगर कोई निर्दोष हो, वो एक घंटा भी जेल के अंदर होता है तो वो गलत है। आप साध्वी प्रज्ञा सिंह के बारे में बात कीजिए या फिर कर्नल पुरोहित की बात कीजिए, उनके साथ जेल में क्या क्या हुआ है ये तो हम सोच भी नहीं सकते हैं कि उनके साथ क्या क्या हुआ है। एक हमारे देश के आर्मी में रह चुके हैं और दूसरी जो है वो एक साध्वी है, और तीसरे ये है स्वामी असीमानंद। देखिए, मैं ये भी कहता हूँ कि ये सिर्फ ऐसे केसेस पे नहीं लगने चाहिए, ये एक एक पक्ष का CASE नहीं है। I am saying that whichever case, कहीं का भी टेरर CASE हो, उस पर बात करने से पहले लोगों को दो तीन बार सोचना चाहिए। और जब तक इस पे कोई गाइडलाइंस नहीं बनते हैं कि आप इस पे कैसे टिप्पणी कर सकते हैं, आप सिर्फ रिपोर्टाज करेंगे या क्या कहेंगे। प्रॉब्लम यह है कि जैसे ये ये सुझाव आता है, कोई कहेगा तो फिर फ्री स्पीच का क्या होगा, तो फ्री स्पीच का तो कोई लिमिट ही नहीं रहा। फ्री स्पीच की वेदी पे किसी की ज़िंदगी पूरी तरह से बली हो गई मेरे हिसाब से, और उनकी जो डिग्निटी है वो गई।
लेकिन क्या हमारे कानून में सत्ता या फिर सरकार में बैठे लोग किसी CASE में, अगर मैं इसी CASE में कहूँ, बिना कोर्ट CASE फैसले से पहले ही आप अपना डिसीजन दे दें या अपनी एक लाइन डिक्लेयर कर दें और उसके बाद कोर्ट का फैसला उससे अलग आए, तो फिर उन लोगों की क्या जवाबदेही तय नहीं है, या वो उनको कानूनी तौर पर आप कहीं पर खड़ा नहीं कर सकते हैं?
जी। जी, देखिए, वो कहेंगे कि मैंने तो अपने फ्री स्पीच के राइट का इस्तेमाल किया, तो वो प्रॉब्लम वो हो जाएगा। और इशू ये है कि कंटेम्प्ट का जो पावर होता है कोर्ट का, वो हर चीज़ में उपयोग हो जाता है, लेकिन ऐसी चीज़ों में पता नहीं क्यों उपयोग नहीं हो रहा है। मेरे हिसाब से उसका उपयोग इसमें हो जाना चाहिए कि अगर कोई ऐसे CASE में कोई कमेंट कर देता है और बिना कोई सबूत के, बिना कोई आधार के, और अपने मन में जो आता है अगर वो बोल देता है, तो उसका कुछ ना कुछ कॉन्सिक्वेंस तो होना चाहिए।
ये स्टेटमेंट जो है, this is a completely unbiased statement, ये किसी के पक्ष में नहीं है क्योंकि ये सबके पक्ष में है, तो इस पे कुछ तो होना चाहिए। But most importantly, fundamental question is about the integrity of the judicial process, the integrity of the criminal justice dispensation. Because at the end of the day, जितने भी ये सिविल केसेस होते हैं या कमर्शियल केसेस होते हैं वो लैंड पे लड़ी जाती है या पैसे पे लड़ी जाती है, लेकिन क्रिमिनल केसेस जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि वो सिविल लिबर्टीज़ का मामला है, किसी की इज्जत का मामला है, किसी की जान का मामला है। तो उसकी इंटेग्रिटी को बचाए रखना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर लोगों का भरोसा उसमें से उठ जाता है या फिर इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस से उठ जाता है, कोई पुलिस स्टेशन क्यों जाएगा? अगर कोई पुलिस स्टेशन नहीं जाएगा तो वो कोई और रास्ता अपनाएगा अपने इशू को सुलझाने के लिए। That is the problem.
Navneet साहब, क्या जिस तरह से इस तरह के, और मैं कहूँ कि राष्ट्रीय सुरक्षा का जब मसला हो, आतंकवाद का मसला हो, जिम्मेदार पदों पर या वरिष्ठ अहम पदों पर बैठे लोगों का केस के फैसले से पहले एक लाइन ले लेना या एक संकेत दे देना या किसी को दोषी बता देना या निर्दोष बता देना, दोनों ही पक्षों में क्या ये बहुत अहम हो जाता है कि जब फैसला आए और उससे अलग अगर है तो फिर आपकी जवाबदेही भी तय होनी चाहिए?
नहीं, ये तो मैंने पहले ही कहा है। देखिए, इन्वेस्टिगेशन करने वाले अधिकारी का क्या काम है? उसको सच्चाई ढूंढना, उसको जो है साक्ष्य इकट्ठा करना है और उसको ईमानदारी से करना है। अब इन केसेस में जैसे मैंने पहले भी कहा कि दिक्कत ये आती है कि जनरली जिस तरह के केसेस होते हैं इसमें फर्स्ट रिस्पॉन्डर जो है वो स्टेट पुलिस होती है, दूसरी एजेंसीज बाद में आती हैं, तीन दिन बाद, चार दिन बाद, एक महीने बाद। इन केसेस में तो कई एक वर्ष या डेढ़ वर्ष के बाद ये एजेंसियां पिक्चर में आई। तो सबसे पहले जवाबदेही बनती है जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर है, जो स्टेट पुलिस है, राज्य की पुलिस है, जहां इस तरह की कोई घटना हुई है जिसमें कुछ लोग मारे गए हैं, तो उसमें बहुत जिम्मेवारी होती है कि साक्ष्य को इकट्ठा किया जाए, उसको सही तरह से प्रिजर्व किया जाए। देखिए, हमारे कानून में कई तरह की प्रक्रिया प्रक्रिया दी हुई है जिसका पालना करना बहुत ज़रूरी है। और कई बार ये देखा गया है कि अधिकारी लोग उनका ही पालना नहीं करते हैं और बाद में जो ACCUSED होते हैं उनको उसका फ़ायदा मिलता है। और मैं नहीं जाऊंगा कि ये मैं निर्दोष थे या कौन निर्दोष था या कौन, हमारा ये केस जो है फेल हो गया। हमारे केस में हम किसी दोषी को दोषी करार नहीं कर पाए फाइनली, तो इसकी जिम्मेवारी बिल्कुल ऑफिसर्स पे पड़ती है। देखिए, राजनीति, मैंने दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि राजनेता हमेशा अपना प्रेशर लाएंगे, लेकिन अधिकारियों, they are answerable to law.
And it is their duty to do investigation in a very very objective and professional manner.
Vasan साहब, मेरा सवाल मेरा सवाल यही है कि
अब बहुत जगह पे ये भी देखा गया है कि अधिकारी बहुत सारे इन एजेंसीज में भी आप देखेंगे, you know, वो वो लोग प्रोफेशनल काम नहीं करते हैं।
निर्दोष, किसी को कोर्ट ने निर्दोष बता दिया वो ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन सवाल यह है कि इतने बड़े घटनाक्रम में अड़सठ लोगों की मौत के लिए जिम्मेदार फिर है कौन? अगर हमारी स्टेट से लेकर डिस्ट्रिक्ट से लेकर एनआईए जैसी संस्थाएं सबूत इकट्ठा करने में नाकाम है या फिर ये तलाशने में नाकाम है कि इतने बड़े घटनाक्रम के पीछे किसका हाथ था, तो ये शर्म की बात है हम सबके लिए।
नहीं, उसको नकार दिया गया।
वासन साहब,
हाँ जी, नहीं नहीं, बिल्कुल शर्म की बात है। और अधिकारियों की पूर्ण रूप से रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जिन HARYANA पुलिस में जब ये केसेस इन्वेस्टिगेट हुए थे, शुरू में ये केस इन्वेस्टिगेट किया था, साक्ष्य को उसी समय इकट्ठा करना चाहिए था, क्योंकि बाद में कोई भी एजेंसी जो इसमें आती है उसकी मैंने कहा कि कट, बहुत कठिनाई होती है कि बहुत सारा साक्ष्य तब तक ख़त्म हो जाता है। और इस तरह के केसेस आप देखेंगे कि वो लोगों की गवाही पे नहीं चलते हैं। इस तरह के केसेस में साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन करना बहुत ज़रूरी है। आप देखिए दिलसुख नगर है या बोध गया ब्लास्ट है, उन केसेस में कन्विक्शन हुआ और काफ़ी जल्दी कन्विक्शन हुआ और आ, मौत की सज़ा भी सुनाई गई, लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी हुआ, क्योंकि वो केसेस के अंदर साइंटिफिक जो एविडेंस है उसको इकट्ठा किया गया था। इन केसेस में अनफॉर्चुनेटली जितने भी हैं, मक्का मस्जिद है या समझौता है या मालेगांव है, इन केसेस में साइंटिफिक एविडेंस के बजाय हम लोगों ने जो लोग हैं, जो सो कॉल्ड विटनेसेस हैं, उनकी स्टेटमेंट पे केसेस को बनाने की कोशिश की, जो कि एक सही प्रक्रिया नहीं थी, जिसकी वजह से ये केस आज जो इनका हश्र हुआ है हम सब देख रहे हैं, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है।
सवाल तो वासन साहब यही है कि जो एक जो एजेंसियां हैं उनको पता है कि क्या फॉलो करना है, लेकिन उस रूट को फॉलो न करके अगर डिफरेंट रूट पर वो
और दूसरा मैं एक कहना चाह रहा था कि इन इन्वेस्टिंग इन इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज
मैं मैं
जाना चाहती हैं
में
मैं एक छोटी सी टिप्पणी मैं एक छोटी सी टिप्पणी यहाँ पे कर दूं कि कहीं ना कहीं इस केस में जो ख़ासतौर पर समझौता ब्लास्ट केस है, इसको अगर आप देखें तो अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने ख़ास तौर पर एक अपराधी का नाम लिया था कि वो LET का TERRORIST है और उसने इसको अंजाम दिया है, लेकिन उस केस में उस पक्ष को लगभग नकार दिया।
तो क्यों?
तो ये एक सबसे बड़ी भूल थी, उस क्यों नकार दिया इसकी जांच होनी चाहिए, किसने नकारा, क्यों नकारा, इसकी जांच होनी चाहिए। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि it is not merely कि ब्यूरोक्रेसी ही कानून के प्रति जिम्मेदार है, ये जो राजनीतिक नेता हैं ये भी they are responsible to law.
लॉ तो सबके लिए बराबर है और इसलिए हम उनको छोड़ दें कि जो ब्यूरोक्रेसी है उसको तो हम कहें कि दोषी है, और जो राजनीतिक नेता हैं जो कानून के उतने ही पहरेदार होने चाहिए, जिनका व्यवहार कानून से हमेशा गवर्न होना चाहिए, हम उनको छोड़ देते हैं ये कह करके कि इनको तो freedom of speech and expression है।
बराबर है।
मुझे बताइए, अभी चुनाव का समय है, दो नहीं नहीं अभी चुनाव का समय है।
दोहरे मापदंड आप करें नहीं होने चाहिए।
एक नेता यूपी में कह रहे थे अगर ये भेद खुलेगा सर्जिकल ये जो एयर स्ट्राइक्स का है तो इसमें बहुत बड़े बड़े नाम आएंगे। अब वो आदमी बिना सबूत के ये बोल दे और फिर स्कॉट फ्री चला जाए, तो कहीं ना कहीं ऐसा सुओमोटो एक्शन लेने की भी व्यवस्था होनी चाहिए जहां पर any person who says anything must come out with facts.
चलिए बिल्कुल, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। पर बात आप दर्शकों की राय की, हमने कार्यक्रम दिखाया था ट्रिब्यूनल पर सवाल को लेकर Supreme Court ने जो आदेश दिया है। स्नेहा वर्मा लिखती है कि ट्रिब्यूनल को स्वतंत्र और पारदर्शी बनाना है तो इसमें जल्द से जल्द सुधार होने चाहिए और खाली पड़े पदों को जल्द भरा जाना चाहिए, जिससे लोगों का ट्रिब्यूनल पर भरोसा बना रहे और जल्द न्याय मिल सके। तो आप दर्शक अपनी राय, सुझाव, आलोचना भेज सकते हैं। साथ ही हमारे सभी कार्यक्रम यूट्यूब पर देख सकते हैं। फिलहाल आज इतना ही, नमस्कार।